पस्चिम बंगाल में एक तरफ बीजेपी अपनी पैट मजबूत करने की कोशिश कर रही है वहीं सत्ता रूट टीमसी के सामने अपना गड़ भचाने की चुनौती भी है चुनौत से पहले कई नेता टीमसी का साथ छोड़ें इसी कड़ी में अब एक और बड़ा नाम जुड़ गया है विधान सभा चुनाओं से पहले टीमसी की नेताओं का अपने पद और पार्टी से इस्टीफा देने का सिल्सला जारी है पस्चिब बंगाल के पूर्व कैबिनेट मंत्री राजीव बैनर जी ने शुक्रुवार को विधायक पत्र से इस्टीफा दे दिया है अगर मुझे काम करना है तो संक्सदियों गनतंत्र में कोई भी एक पार्टी में ही रहना है तो मुझे अभी जहां मुझे सम्मान मिलेंगे जहां मुझे काम करने का मौका दिया जाएगा तो I will choose that. राज सरकार में वन मंत्री रहे राजी बैनर जी ने विधायक पत्स से स्थीफा देने के कुछ घंटो बाद ही TMC को भी अलविडा कह दिया उन्होंने पार्टी से अपना स्थीफा CM ममता बैनर जी को भेज़ दिया है इतर तमिल लाडू में हर पार्टी ने सियासी चक्रवी रचना शुरू कर दिया है इसी सिलसले में बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा तमिल लाडू पहुँच चुके हैं नड़ा के मदरोई में आज खास कारेक्रम है तमिल लाडू में सियासी विसात बिच चुकी है इसी विसात पर बीजेपी ने अपने मोहरी सजाने शुरू कर दिये हैं बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा तमिलाडू की दो दिवसी यात्रा पर हैं 29 जनवरी की शाम जेपी नड़ा तमिलाडू पहुच चुके हैं आज मद्रए में जेपी नड़ा पबलिक रैली को संबोधित करेंगे अपने दौरे के दोरान जेपी नड़ा मद्रोय के प्रसित मीनाक्षी मंदिर में प्राठता भी करेंगे आगामी चुनाओं के लिए चुनाओी तैयारियों की स्रमिख्षा के लिए नड़ा पार्टी नेताओं के साथ बातचीस करेंगे विधान साबा चुनाओं के मद्दे नजर जेपी नड्डा का ये दौरा काफी महत्पून माना जा रहा है